नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak के समर्थन में आए Bihar के मुख्य सचिव। Bihar का rubber dam model Kerala के लिए बना मिसाल। DGP RS Bhatti समेत 7 अफसर तलब किए गए दिल्ली। Bihar के 2685 सिपाहियों को ASI में promotion. Bihar football team में सिवान की 6 लड़कियों का हुआ चयन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। KK Pathak के समर्थन में आए Bihar के मुख्य सचिव। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में टीचरों की ड्यूटी लगाई गई है, जिसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा पत्र लिखकर बीपीएससी से इस संबंध में जवाब मांगा गया था। वहीं अब KK Pathak को राज्य के अपर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी का साथ मिल गया है। दरअसल मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा सभी जिलाधिकारियों को एक पत्र लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कार्य में विभाग के पदाधिकारियों, कर्मियों और शिक्षकों को छोड़कर जिला के किसी भी विभाग के पदाधिकारियों व कर्मियों के माध्यम से इस कार्य को न किया जाए। इस कार्य को समयबद्ध कार्यक्रम के तहत निष्पादित करने के लिए पदाधिकारियों व कर्मचारियों की आवश्यकता का आकलन करने हेतु इस संबंध में अलग से संशोधित आदेश निर्गत किया जाए। आज है Chehallum, CM Nitish ने दी श्रद्धांजलि। आज Chehallum है, ऐसे में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर था, उस पर ट्वीट कर हजरत इमाम हुसैन और करबला के तमाम शहीदों को नमन एवं श्रद्धांजलि अर्पित की गई है और साथ ही सभी को Chehallum शांतिपूर्ण एवं सौहार्दपूर्ण वातावरण में मनाने की अपील की गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि Chehallum के अवसर पर हजरत इमाम हुसैन और करबला के तमाम शहीदों को नमन एवं श्रद्धांजलि। हमें भी नफरत के विरुद्ध इंसाफ, सच्चाई, भलाई और हक के परचम को बुलंद रखने का संकल्प लेना चाहिए। Chehallum को भाईचारे, पारस्परिक प्रेम, सद्भाव, शांतिपूर्ण एवं सौहार्दपूर्ण वातावरण में मनाएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुस्लिम समुदाय के अनुसार Chehallum करबला के शहीदों की शहादत को याद के लिए मनाया जाता है। मालूम हो कि Chehallum मुहर्रम के 40 मई पर मनाया जाता है। करबला के मैदान में मानवता की रक्षा करते हुए हजरत इमाम हुसैन शहीद हो गए थे। Bihar का rubber dam model Kerala के लिए बना मिसाल। Bihar के rubber dam model को लेकर Kerala सरकार के द्वारा सकारात्मक पहल शुरू की गई है। इस संबंध में Bihar के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा इस बारे में विस्तार से एक्स पर ट्वीट कर कहा गया है कि यह जानकर खुशी हुई कि गया में विश्व प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर के निकट फल्गु नदी में Bihar द्वारा निर्मित गया जी डैम मॉडल को Kerala में ऐतिहासिक पंबा नदी के जल को संग्रहण के लिए उपयुक्त मॉडल के तौर पर गहन विचार किया जा रहा है। दरअसल जलवायु परिवर्तन के कारण मौसम और पर्यावरण के साथ साथ धार्मिक परंपराएं भी प्रभावित हो रही हैं। इसका एक ज्वलंत उदाहरण है Kerala की पंबा नदी के तट पर स्थित अरनमुला गांव में हर वर्ष लगने वाला जल मेला यानी जलोत्सव। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार देश के कई हिस्सों के साथ साथ Kerala में इस वर्ष अगस्त माह में बीते 123 वर्षों के सबसे कम बारिश हुई है।
Centre for water resources and management Kozhikode Kerala के अनुसार Kerala के उत्तरी जिले अत्यंत शुष्क हैं। इस कारण पंबा नदी में बेहद कम पानी उपलब्ध है। ऐसे में जलोत्सव के दौरान आयोजित होने वाले अरनमुला नौका दौरा को लेकर संकट पैदा हो गई है। यह Kerala में आयोजित होने वाला सबसे बड़ा नौका दौड़ उत्सव है और इसमें हजारों पर्यटक शामिल होते हैं। वहीं बादल के फटने से कई घटनाओं के कारण बाढ़ जैसी ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। ऐसी स्थिति से उबरने के लिए कई जल विशेषज्ञों ने Bihar के गया में फल्गु नदी पर बने rubber dam की तर्ज पर पंबा नदी पर अरनमुला में डैम बनाकर जल को नियंत्रित रूप से संग्रहित करने का सुझाव दिया है तथा स्थानीय सरकार द्वारा इस पर विचार किया जा रहा। DGP RS Bhatti समेत सात अफसर तलब किए गए दिल्ली। Bihar की राजधानी पटना में 13 जुलाई को विधानसभा मार्च के दौरान बीजेपी नेताओं पर डाकबंगला चौराहे पर लाठीचार्ज किया गया था। इस दौरान सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल पर चली लाठी को लेकर उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। ऐसे में इस मामले को लोकसभा विशेषाधिकार समिति की ओर से Bihar के DGP RS Bhatti समेत सात अधिकारियों को दिल्ली तलब किया गया है। इसकी जानकारी लोकसभा सचिवालय के विशेषाधिकार और आचार शाखा की ओर से पत्र जारी कर दी गई है। ऐसे में अब इक्कीस सितंबर को दोपहर तीन बजे डीजीपी समेत सातों अधिकारियों को मौजूद रहना होगा। बता दें कि DGP RS Bhatti समेत जिन सात अफसर को तलब किया गया है उनमें Patna DM doctor Chandrashekhar Singh, Patna SSP Rajiv Mishra, Patna city के SO Vaibhav Sharma, Patna ASP Kamya Mishra, Patna police उपाधीक्षक और पटना सेंट्रल सदर के अनुमंडल पदाधिकारी खांडेकर श्रीकांत कुंडली के नाम शामिल हैं। Bihar में बढ़ेगी 2400 MBBS की सीटें। बहुत जल्द ही राज्य में 15 नए मेडिकल कॉलेज के निर्माण होने वाले हैं। ऐसे में इन कॉलेजों के निर्माण होने के बाद राज्य में करीब 1700 MBBS की अतिरिक्त सीटें सार्वजनिक क्षेत्र में उपलब्ध हो जाएंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में वर्तमान में सरकारी मेडिकल कॉलेजों की संख्या 12 है, जिनमें MBBS की सीटें 1490 है। वहीं अगर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो राज्य में प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की संख्या सात है, जिनमें 900 सीटें उपलब्ध हैं। मालूम हो कि 15 नए मेडिकल कॉलेजों में नई मेडिकल कॉलेज अस्पतालों के भवनों का निर्माण अंतिम चरण में है। वहीं विभाग द्वारा चिकित्सक, शिक्षकों और गैर शैक्षणिक संवर्ग के पदों को भी चिन्हित किया जा रहा है। बता दें कि राज्य सरकार द्वारा प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज में Mahua Vaishali, Ram Janaki medical college Samastipur, GMC Sitamarhi, GMC Jhanjharpur, GMC Chhapra, GMC Motihari, GMC Munger, Lohia medical college अस्पताल Supaul, GMC Jamui, GMC Buxar, GMC Siwan, GMC Gopalganj, GMC Ara, GMC Begusarai और जीएमसी सहरसा शामिल है। Bihar के 2685 सिपाहियों को ASI में Promotion. Bihar सरकार के द्वारा एक साथ 2685 सिपाहियों को ASI यानी कि सहायक अवर निरीक्षक के रूप में Promotion दे दिया गया है। ऐसे में अब ये सभी अनुसंधान, विधि व्यवस्था, संधारण, अपराध नियंत्रण, यातायात, डायल 112 सेवा, साइबर थाना, महिला हेल्प डेस्क, प्रशिक्षण एवं अन्य महत्वपूर्ण कार्य करने का काम करेंगे। बता दें कि इस संबंध में Bihar पुलिस मुख्यालय के कार्मिक एवं कल्याण विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर जानकारी दे दी गई है।
इस अधिसूचना में दो हज़ार छह सौ पचासी सिपाहियों के नाम शामिल है, जिन्हें ASI के रूप में प्रमोशन दिया गया है। इस आदेश में कहा गया है कि बिहार के गृह विभाग द्वारा 30 अगस्त 2023 द्वारा प्राप्त अनुमोदन के आलोक में बिहार पुलिस के सहायक अवर निरीक्षक के रिक्त पदों पर कार्यहित में वरीयता सह योग्यता के आधार पर योग्य पाए गए सिपाहियों को अपने वर्तमान पदस्थापन वाले जिला में सहायक अवर निरीक्षक के रूप में उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार प्रदान किया जाता है। inter pass वाले महज 20 प्रतिशत छात्र राज्य के कॉलेज में करा रहे नामांकन। एक तरफ जहां बिहार सरकार की ओर से राज्य में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए कई कोशिश किए जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर राज्य में शिक्षा व्यवस्था के हाल में कोई ज्यादा सुधार देखने को नहीं मिल रहा। बता दें कि बिहार राज्य निर्वाचन विभाग के द्वारा जारी आंकड़ों से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि राज्य में 80 प्रतिशत छात्र ऐसे हैं जो inter pass करने के बाद पलायन कर रहे हैं, यानी कि केवल 20 प्रतिशत छात्र ही ऐसे हैं जो inter pass करने के बाद राज्य के कॉलेजों से ही शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह आंकड़ा तब सामने आया है जब निर्वाचन विभाग के द्वारा सभी डीएम को युवा मतदाताओं को मतदाता सूची में शामिल करने का निर्देश दिया गया। बिहार के इस बेटे ने कचरे से बनाई ईंट, केंद्र सरकार से मिलेगा patent. एमआईटी के सिविल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर आकाश प्रियदर्शी के द्वारा कचरे से ईंट का निर्माण किया गया है, जो कि आम ईंटों की तुलना में काफी अलग है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कचरे से बना ईंट सामान्य ईंट की तुलना में चार गुना मजबूत भी है और इसके निर्माण में लागत भी काफी कम लगा है। इसके इस्तेमाल से कचरे का बेहतर निस्तारण और पर्यावरण संरक्षण भी होगा। इस ईंट की थर्मल कंडक्टिविटी बेहतर होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ईंट के डिजाइन को भारत सरकार ने patent कार्यालय ने रजिस्ट्रेशन को सर्टिफिकेट दिया है। उन्होंने बताया कि इस ईंट का छह महीने बाद बाजार में उतारने की योजना है। बता दें कि इस ईंट के निर्माण में प्रोफेसर आकाश प्रियदर्शी का साथ हरियाणा केंद्रीय विवि के प्रोफेसर विकास कुमार और विवेकानंद कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी के डॉक्टर कुलदीप शर्मा भी साथ थे। बिहार में चार साल से अटके अफसर कर्मियों के प्रमोशन को लेकर CM Nitish की पहल। अगर आप भी इन लोगों में से हैं जो बिहार सरकार में काफी लंबे समय से अपने प्रमोशन का इंतजार कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार में पिछले चार साल से अटके अफसर कर्मियों के प्रमोशन को लेकर नीतीश सरकार के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष इंटरलोकेटरी एप्लीकेशन दायर किया गया है और इससे जुड़े पिछले चार साल से सुप्रीम कोर्ट में चल रहे केस को समाप्त करने का अनुरोध किया गया है ताकि इतने लंबे समय से लंबित प्रोन्नति को शुरू किया जा सके। लेकिन इस आईए के विरुद्ध में विरोधी पक्ष एससी एसटी कर्मी संघ की वकील के द्वारा सुप्रीम कोर्ट से पूरे मामले की सुनवाई करने की अपील की गई है। हालांकि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बिहार सरकार की ओर से एक बार फिर इस मामले में हलफनामा दायर कर सुनवाई जल्द से जल्द पूर्ण करने की बात कही गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार सरकार के सभी कैडरों के कर्मियों का प्रमोशन वर्ष 2019 से रुका है, जिसका कारण है सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को लेकर सुनवाई चलना।
कमला नदी में नाव पलटने से हुई मौत पर CM Nitish मर्माहत। Bihar के दरभंगा जिले के कमला नदी में नाव पलटने से दो महिला और तीन बच्चियों की डूबने से मौत हो गई है। वहीं अब इस घटना पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है और मृतक के परिजनों को अनुग्रह राशि उपलब्ध कराने की बात कही गई है। दरअसल CM Nitish द्वारा एक्स पर, जो पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा गया है कि दरभंगा जिले के कमला नदी में नाव पलटने पर दो महिलाओं और तीन बच्चियों की डूबने से हुई मृत्यु दुखद है। शोक संतप्त परिजनों के प्रति गहरी संवेदना है। मृतकों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए की अनुग्रह राशि अविलंब उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस हादसे के दौरान नाव पर कुल 10 लोग सवार थे, जिनमें से 5 लोगों की जान चली गई तो वहीं 5 लोग तैरकर निकलने में सफल हो गए। गाय घाट से पटना घाट तक जेपी गंगा पथ इस दिन तक होगा तैयार। गाय घाट से पटना घाट तक 4.4 किलोमीटर जेपी गंगा पथ का निर्माण और उस पर वाहनों का आवागमन दिसंबर से शुरू हो जाएगा। बता दें कि इसके निर्माण को लेकर गाय घाट से आगे अक्टूबर के पहले सप्ताह में सेगमेंट चढ़ाने का काम शुरू किया जाएगा। इसके लिए लॉन्चर लगाने का काम पूरा हो चुका है। मालूम हो कि पटना घाट तक जेपी गंगा पथ तैयार होने पर दीघा से पटना घाट के बीच 16.5 किलोमीटर तक चालू हो जाएगा। गाय घाट से पटना घाट के बीच दो एजेंसी के द्वारा काम किया जा रहा है, जिसमें से पहली एजेंसी नवयुगा एजेंसी के द्वारा गया घाट के समीप 12.1 किलोमीटर से 13.1 किलोमीटर के बीच निर्माण का काम किया जा रहा, तो वहीं दूसरी एजेंसी जीआर इंफ्रास्ट्रक्चर एजेंसी 13.1 किलोमीटर से पटना घाट तक 16.5 किलोमीटर का काम कर रही है। Bihar फुटबॉल टीम में सिवान की छह लड़कियों का हुआ चयन। Bihar के सिवान की छह लड़कियां जिनका चयन फुटबॉल टूर्नामेंट के लिए किया गया है, ये सभी अब 20 से 30 सितंबर तक उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर अंडर 17 बालिका फुटबॉल चैंपियनशिप में Bihar फुटबॉल टीम का प्रतिनिधित्व करेंगी। बता दें कि सिवान की इन छह चयनित खिलाड़ियों में निशा कुमारी, रूबी कुमारी, प्रिया कुमारी यादव, निकी कुमारी, खुशी पांडे एवं शिबू कुमारी के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि यह प्रतियोगिता ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा आयोजित करवाई जा रही है। इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए Bihar की 22 सदस्यीय टीम तैयार किए गए हैं, जिसमें सिवान की ये छह लड़कियां भी शामिल हैं। मोदी सरकार ने Bihar सरकार से मांगे 275 करोड़ रुपए। आमतौर पर हमें ये देखने को मिलता है कि केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को पैसे दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ मामला उल्टा देखने को मिल रहा। दरअसल केंद्र की मोदी सरकार के द्वारा Bihar सरकार को एक पत्र लिख 275 करोड़ रुपए की मांग की गई है। इसके साथ ही इस लेटर में केंद्र सरकार के द्वारा यह भी कहा गया है कि अगर Bihar सरकार के द्वारा यह पैसे नहीं लौटाए जाते हैं तो केंद्र सरकार को मजबूरन Bihar को मिलने वाली विशेष सहायता की दूसरी किस्त की राशि को रोक दिया जाएगा। बता दें, केंद्र सरकार के द्वारा Bihar सरकार को केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए राशि जारी की गई थी, लेकिन Bihar में समय पर योजनाओं को पूरा नहीं किया जा सका और बची हुई राशि बैंकों में जमा रह गई। अब इन बची हुई राशि के 275 करोड़ रुपए ब्याज हो गए हैं, जो बैंकों द्वारा दिया जाना है। ऐसे में यह पैसा केंद्र के लिए फंड का ब्याज है, इसलिए इस पैसे पर केंद्र का ही हक बनता है।
KK Pathak को हटाने की Sushil Modi ने की मांग। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सह राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak को हटाए जाने की मांग की गई है। उन्होंने कहा है कि KK Pathak तबादला ले ले, क्योंकि ऐसे अधिकारी शिक्षा व्यवस्था के सुधार में बाधक बनने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की ओर से KK Pathak को हटाने में जितनी देरी की जाएगी उतनी फजीहत होगी और शिक्षा में सुधार के राजभवन के प्रयास में उतनी बाधाएं आएंगी। जब से वो विभाग में है तब से विभाग किसी न किसी विवाद में आता रहा है। यदि सरकार की ऐसी मंशा है कि शिक्षा मंत्री और राजभवन काम न करे तो शिक्षा विभाग में किसी बदलाव का आशा करना व्यर्थ है। जब KK Pathak को आदेश बार बार वापस लेने पड़ रहे हैं तो उन्हें खुद अपने आत्मसम्मान के लिए मुख्यमंत्री से बात करनी चाहिए कि उन्हें किसी अन्य विभाग में भेज दिया जाए। Pakistan Cricket Board ने एशियाई क्रिकेट परिषद से की मुआवजे की मांग। Pakistan Cricket Board ने एशिया कप के मैच श्रीलंका में होने के कारण गेट मनी के नुकसान के लिए एशियाई क्रिकेट परिषद से मुआवजे की मांग की गई है। हालांकि इस बारे में पीसीबी के द्वारा कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है, लेकिन कुछ रिपोर्ट में कहा गया है कि बोर्ड के अध्यक्ष जका अशरफ ने एसीसी के प्रमुख जय शाह को औपचारिक पत्र लिखकर मुआवजा देने की मांग की है। इसके साथ ही अशरफ के द्वारा श्रीलंका में मैचों के कार्यक्रम तय करने को लेकर एसीसी के रवैये पर भी निराशा व्यक्त की गई है। पीसीबी प्रमुख ने किसी का नाम लिए बिना पूछा है कि एसीसी बोर्ड के सदस्यों को विश्वास में लिए बिना अंतिम समय में मैच स्थलों को बदलने के फैसले के लिए कौन जिम्मेदार है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुसरत बनो, लक्ष्मण, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, रंगीला भान प्रकाश, उमेश ऋषिदेव, कन्हैया कुमार, रूमा कुमारी, राजकिशोर महतो, नौसद अंसारी, मोहम्मद सकीर हुसैन, अर्जुन राम, नुन्नू गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार KK Pathak को हटाने की Sushil Modi की मांग सही है या गलत? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।